मैंने अपनी दादी को कई बार कहते सुना था हम हाथी पे हल न जुत्वाया करते हम पे बैल हैं बच्पन में ही मुझे इस जुमले का भावार्त समझ में आ गया था जब देखा था कि हम बच्चों की मुम्ताल उपरवरिस के मामले में मा के सिवा घर के सभी प्राणी मुस्तेद रहते थे दादी और उनकी जठानिया ही नहीं खुद मर्दजात पिता जी भी पर ठोस कामनों करने का यह मतलब नहीं था कि मा को आजादी का जुनून कम था वो भरपूर था और अपने तरीके से वे उसे भरपूर निभाती रही थी जाहिर है कि जब जुगनु आजादी का हो तो उसे निभाना भी आजादी से चाहिए जिस तिस से पूछ कर उसके तरीके से नहीं खुद अपने तरीके से हमने अपनी मां को कभी भारती मां जैसा नहीं पाया न उन्होंने कभी हमें लाड किया न हमारे लिए खाना पकाया और न अच्छी पत्नी बहु होने की सीख दी कुछ अपनी विमारी के चलते भी वे घरबार नहीं समाल पाती थी पर कुछ उसमें ज़्यादा हाथ उनकी अरुचिका था उनका ज़्यादा वक्त किताबे पढ़ने में बीटता था बाकी वक्त साहित चर्चा में या संगी सुनने में और वे ये सब विस्तर पर लेटे लेटे किया करती थी फिर भी जैसा मैंने पहले कहा था हमारे परंपरागत दादा दादी या उनकी ससुराल के अन्य सदस्यों ने नाम धरते थे न उनसे आम औरतों की तरह होने की अपेक्षा रखते थे उनमें सबकी इतनी स्रद्धा क्यों थी जबकि वह पतनी मा और बहु के किसी परचारित करतब भी का पालन नहीं करती थी सहाबी खांदान के रौप के अलावा मेरी समझ में दो कारण आये हैं वे कभी जूट नहीं बोलती थी और वे एक गोपनी बात को दूसरे पर जाहिर नहीं हुने देती थी पहले के कारण उन्हें घर वालों का आदर मिला था दूसरे के कारण बाहर वालों की दोस्ती दोस्त वे हमारी भी थी मा की भूमी का हमारे पिता वो खुबी निभा रहे देते थे मुझे याद है बच्वन में भी हमारे घर में किसी की चिट्टी आने पर कोई उनसे यह नहीं पूस्ता था कि मुझे में क्या उसमें क्या लिगा है पले ही वो है एक बहन की दूसरी बहन दूसरी के नाम क्यों नहों और मा यह जानने को बेहाल हो की बीमारी से वह उबरी या नहीं छोटे से घर में छे बच्चूं के साथ सासुर आदि के रहते हुए भी हर व्यक्ति को अपना निजित्टू बनाए रखने की छूट थी इसी निजित्टू बनाए रखने की छूट का फायदा उठा कर हम तीन बहने और छोटा भाई लेखन के हवाले हो गए लीक से खिसके अपने पूरवजू में मा और नानी ही नहीं होती तो गनी मत रहती पर अपनी एक परदादी भी थी जिने कतार से बाहर चलने का सोग था उन्हें ब्रत ले रखा था कि अगर खुदा के फजल से उनके पास कभी दो से जादा धूतियां हो जाएंगी तो वे तीसरी दान कर देंगी जैन समाज में अपरिग्रह है कि सनक विरादरी बाहर हरकत नहीं मानी जाती इसलिए वहां तक तो ठीक था पर उनका असली जल्व तब देखने को मिला जब मेरी मा पहली बार गरुवती हुई मेरी परदादी ने मंदिर में जाकर मननत मागी की अपनी पोतों का पहला बच्चा लड़की हो यह गयर रिवायती मननत माग कर ही उन्हें चैन नहीं पड़ा उसे भगवान और अपने बीच के पोशिदा रखन के बजाए सरेयाम उसका एलान कर दिया लोगों के मुह खुले के खुले रहे गे उनके फितूर की कोई वाजिव वज़े ढूर नहीं मिली यह भी नहीं कह सकते थे कि खांदान में पुस्तों से कन्या पैदा नहीं हुई थी इसलिए मां जी बेचारी कन्यादान के पुनी के अभाव को पूरा करने के चक्कर में थी क्योंकि पिता जी की ही नहीं दादा जी की भी बेहने मौझूद थी पहला बच्चा हर बहु का बेटा होता रहा था खैर मां जी ने अपनी तरफ से कोई सफाई नहीं दी बलकि बदस्तूर मंदिर जाकर मननत दोराती रही पूरा न नियार हो गई थी कि गोद में खेलेगी तो पोती पर मा जी की आरजू कि इस कदर रंग लाएगी उसका उन्हें गुमान न हुआ होगा लड़की की गैर वाजीब जुस्तजू सुन भगवान कुछ ऐसी अफरा तफ्री में आ गए कि एक ने दो पूरी पांच कन्या एक के बा बाद मैंने कई बार सुना था चोर के दीदार की खुशनशिबी भी हात आई थी हुआ यूँ था कि किसी साधी के सिल्चले में नुकड की हवेली के तमाम मर्द बरात में दूसरे गाउं गए थी औरतें सजधस कर रद जगा मना रही थी नाज गाने और ढोलक की थाप के सो चोर में नामी चोर कब सेंज लगा कर हवेली में घुशा किसी को खबर न हुई पर चोर था बदकिस्मत जिस कमरे में घुशा उसमें माजी सोई हुई थी और तों के सोर से बचने को वे अपना कमरा चोर दूसरे में जा सोई थी चोर बेचारा तमाम जोग्राफिया दिमाग में बिठा कर उत्रा था वे अपना काम छोड़ दूसरे कमरे में जास होई थी चोर बिचारा तमाम जुगरफिया दिमाग में बिठा कर उत्रा था उसे क्या पता था कि इतनी बूड़ी पुर्खिन जगह बदल लेगी खैर बुड़ापे की नीद ठहरी चोर के दबे पाउं की आहट से ही खुल गई कौन माजी ने इत्मिनान से पूछा जी मैं चोर ने युगों से चला आ रहा पारंपरिक असंगा जबाब दिया पानी पिला माजी ने कहा जी मैं चोर जगकर रह गया तब तक माजी विश्तर के बराबर में टटोल कर देख चुकी थी लोट से पानी भला पर देख कपड़ा कसकर बांधे रखियो और तरीके से चानियो चोर घबरा गया अंधिरे में इन्होंने कैसे जाना की उसके मूँ पर कपड़ा बदा है और कमर में भाग भगवान से उसका तार जुड़े होने की खबर उसे थी पर बुड़िया भाग भाग भी चानती थी होगी एकदम एकिन्न हुआ इसी किस से कुछ हैरान परेशान हो उठा जल्दी कर भाई तभी माजी ने कहा बड़ी प्यास लेगी है मैं तो चोर हूँ मारे घबरहाट के और धर्म संकट के चोर सच कह गया हुआ कि हुआ करे माजी ने कहा प्यासे को पानी तो पिला पर देख मेरा धरम न विगाड़ियो लोटे के मुह को कपड़ा न हटाईयो हाथ रगड कर धोली जियो और पानी कपड़े से चान कर भरियो आप चोर के हाथ का पीलेंगी कहा ना रगड कर धोली जो सब नाजगाने में लगे हैं तेरे और भगवान के सिवा कौन धर लोटा तो पहलेदार ने धर्थ बोचा कोई पर देख लिया गया था मा जी ने लोटे का आदा पानी खुद पीकर माँकी चोर को बिला दिया और कहा यह लोटे से पानी पी कर हम मा बेटे हुए आप बेटा चाहे तो चोरी कर चाहे खेती बेटा बेचारा किस लायक रह गया होगा सो रोमान चक धंदा छोड़ खेती से लगा सालों साल लगा रहा जब मैंने उसे देखा तो बड़ा मानुस बुड़ा लगा हुँ मुझे डरा डरा हैरान सा अब खांदानी विरासत कहे या जिवानूं का प्रकोब उन दो संकी बुड़ियों के बीच में अच्छी फसी एक तरफ माजी के चलते अपने लड़की होने पर कोई हीन भावना मन में नहीं उपजी दूसरी तरफ नानी के चलते देश के आजादी को लेकर नाहक रोमानी ह हो रही